जाडू लगाने वाले के बेटे ने वो कर दिखाया जो कॉमनवेल्ज गेम सितहास में कोई नहीं कर पाया चोट के बावजूद हिम्मत नहीं हारी हौस्ता नहीं कवाया CWG 2022 में भारत को दूसरा गोल्ड मेडल जिताया कहानी देश के नई गोल्डेन बॉई Jeremy Lardininga की किसी ने क्या हूब कहा है हार हो जाती है जब मालल लिया जाता है जीत तब होती है जब थान लिया जाता है इस कहावट को सचकर दिखाया है भारत के मिजुरम के लाल ने जिसके घुटने में चोट लगी हुई थी वो बे इंतिहा दर्द से कराह रहा था जिसे इतना भीशर दर्द हो रहा था कि उसका उठना भी मुश्किल था लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी और ठान लिया कि जीत रहे तो बस जीतना है और जैसा कि आपने कहावत सुनकर समझी लिया होगा जब ठान लिया जाता है तो जीत तो होने ही थी मेजोरम के एक झालू लगाने वाले के बेटे ने दुनिया के सामने वो कर दिखाया जो आज तक कोई नहीं कर पाया नाम है जरेमी लाल देनोंगा 19 साल का वो लड़का जो आज पूरे भारत में च्छा गया है जिसने 67 किलोग्राम कैटेगरी में भारत की जोली में कॉमन बेल्ट गेम्स 2022 का दूसरा गोल्ड मेडल डाल दिया है और शान से दुनिया के सामने भारत का तिरंगा लहरा दिया है मीरा भाई चानू के बाद जरमी ने वेट लिफ्टिंग में भारत को गोल्ड मेडल जिताया है जरमी ने 67 किलोग्राम भार्ग वर्ग में कुल 300 किलोग्राम वजन उठाकर ये इतिहास रचा है जरमी ने चोट के बावजूद भारत को गोल्ड मेडल कैसे जिताया इसकी कहानी जानना भी जरूरी है पहले तो स्नैच राउन में उन्होंने पहली कोशिच में 136 किलोग्राम वजण उठाया दूसरी कोशिच में 140 किलोग्राम वजण उठाकर उन्होंने बढ़त बना ली दर्द से कराह रहे जरमी तीसरे राउन में 143 किलोग्राम वजण नहीं उठा पाए जिसकी वज़ा से गोल्ड की उमीडें धीमे धीमे चकना चूर होती जा रही थी लेकिन जरमी ने इसके बाद क्या कमाल की वाफ सीकी जरमी ने क्लीन एंजल कर राउंड में गेम को पूरी तरह से परट कर रख दिया जरमी ने पहले राउंड में 154 किलोग्राम का फार उठाया लेकिन वो परिशानी से जूचते दिखे उनको चोट लग गई लेकिन उसके बावजूद वो थमे नहीं और दूसरे राउंड में 160 किलोग्राम का फार उठा कर सभी को हैरान कर दाला लेकिन इसके बाद उनकी दिक्कते लगातार बढ़ती चली गई वो दर्द से करहाते दिखे और एक पल को तो ऐसा लग रहा था कि तीसरे राउंड में वो शायदी मैदान में उत्रे लेकिन हुआ भी कुछ ऐसा ही वो मैदान पर उत्रे तो जरूर लेकिन 165 किलोग्राम वजन को सही तरीके से उठा रही पाए जर्मी का हाथ फिसल गया और वो मैदान पर ही गिर पड़े लेकिन इससे पहले उन्होंने स्नैच राउंड में ही ऐसा काम कर दिखाया था जो भारत के लिए स्वान पदक जिताने के लिए काफी था और उन्होंने किया भी कुछ ऐसा ही स्नैच राउंड में 140 और क्लीन और जर्क में 160 किलो भार उठाकर कुल 300 किलोग्राम का वज़र उठाया और भारत के लिए गोल्ड मेडल जीत लाए लेकिन ये पहला मौका नहीं था जब जर्मी ने देश का नाम रोशन किया हो 2018 यूथ ओलम्पिक में 62 किलोग्राम केड़ेगरी में गोल्ड मेडल जीता था यूथ ओलम्पिक गेम्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारती रहे हैं एशियन वेड डिफ्टिंग चैंपियंशिप में सिल्वर मेडल भी जर्मी ने जीता था पिता ने जाड़ू उठा कर निभाई थी परिवार की जिम्मेदारी जैनिमी के पिता स्टेट और नैशनल लेवल पर बॉक्सिंग में मेडल जीत चुके हैं हाराद बहतर ना होनी की वज़ा से लाल नुंगा को पिड़ालू डी के सर्क निर्वार में जाड़ू मारने की नौकरी करनी पड़ी थी पिता की ये तफस्या काम आई उनकी मेहनत रंग लाई और बेटे ने पूरी दुनिया में भारत का तिरंगा लहरा दिया और अपनी शान को और बढ़ा दिया जैनिमी के गोल्ड मेनल जीतने पर आज पूरा देश उन पर नाज कर रहा है गर्व कर रहा है अगर आपको भी जैनिमी की ये कहानी पसंद आई है तो इस पीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें लाइक करें कॉमेंट करें और इतने लोगों तक ये पहुचाएं जितने लोगों तक आप पहुचा सकते हैं क्योंकि ये जरूरी है कि ऐसी कहानियों का साक्षी हर कोई बने हर एक बच्चा इसको सुने ताकि वो भी देश के लिए कुछ कर गुजरने का जजबा अपने अंदर पैदा कर पाए